समंत पंचप पर जब महावरतापी राजा कुरु ने राज किया तो उनी के नाम पर इस थान को कुरुक्षित्र यानी कुरु का क्षित्र कहा जाने लगा। राजा गुरु ने धर्मानुसार अपने प्रजा का पालग किया पर राजा गुरु अपने कांबे लगे रहे उन्होंने और तालिस गोस भर्थी जोती और तब एक प्रकाश पुंज उनके सामने प्रकट रूँआ अब वो भाग गए स्वेम नारायन ने मुझे दर्शन दिये अपने दास का प्रणाप स्विकार करें कल्यान हो हे तब ती नंदन आपने परिश्रम से भूमी तो तायार कर ली अब बीज मुझे ले दें उन्हें मैं बोदूंगा हे सर्वग्याता मेरे शरीर के अंग ही धर्म के बीज आख क्रदया इन्हें के बोदी जिये तदास दो भगवान विश्णों भी अपने चक्रों से राजा कुरू की शरीर के अजार उंतुकड़े के और उन्हें अर्तारिस कुस में वो दिये राजा कुरू के बलिदान और श्री हरी के बर्दान के कार यह भूभाग धर्मक्षेत्र कुरू क्षेत्र के नाम से विज्ञात हुआ इसकी रक्षा चार यक्ष करते हैं और यहां की ओड़ी कोई धूर के कर्द की पापी को परमपत देते हैं समय आने पर गर्द, नक्षत्र इवं तारगर्द भी आकाश से गिर जाते हैं कि दू़े जो कुरुक्षेत्र में मरते हैं उन्हापृत्य उपर नहीं बिरते, अधाथ बेपुना जन्ड नहीं हैं अच्छा, तभी कुरुक्षेत्र को धंग शेत्र भी गहते हैं हाँ, ये धर्थी राजा कुरू के बलिदान से बनी है और उन्हें कवंश आगे चलके महाभारत का कारण भी बना वो कैसे? द्वापरियुक में कुरूबंश में जन्में कौरण और पांड़ महाभारत के मुखपात थे कौरण वो और पांड़ों की कहानी तो हमें पता है बहुत अच्छे, पर क्या तुम्हें पता है? महाभारत का हर अध्याय हर चलित्र जीवन के किसी पक्ष को उजागर करता है यही कारण है कि इसे पांचमा वेट भी कहा गया है पर बाया का पड़ता पड़ा है ऐसी गुथी से सौ तरह के गुरूप मनुभृत्या और तिछाय जन्म लेती है जो दुर्योधन और उसके भाई है पांडव पांच एंग्रियां है जिने जब श्रिक कुष्ण के रूप में परमात्मा का भाग दर्शन मिलता है तो वे उन मनों मित्रों कर विजेबाले थी उस महायुथ का एक-एक द्रिश्व आज भी मेरी स्मृति में जीवे थै आपने सब कुछ अपनी आँखों से देखा था हां सब कुछ पांडव का बराक्राइब तो पांडव का चलता पड़ अभिमानियों की पीर्टा और बत पांडव की शैया पड़ले थे भीश्म की शिक्षा और तूपी जग्धा के सहारे बित्यु की ओर सर्पता तुर्यों महामारत युद्ध की विनाश्रीला अवश्य भावी थी इस विज्वांस के पटल पर दें नयक्युद्धी सथा का लिखा का दिश्चित था महारत का युद्धक झाना विटा तो अधर्णपर धर्ब के जड़ा को देषा का मादगा युद्धक युद्धा मान जाती हो इसका ज्यान ने बेड़का उठक है है को